हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे TRIGONOMETRY AND ITS APPLICATIONS। जो लास्ट वीडियो थी हमारी वो थी बेसिक्स एंड नंबर सिस्टम्स पे। अगर आपने वो ना देखी हो तो आप प्लेलिस्ट में जाके AMU and Jamia entrance के एक नाम से एक प्लेलिस्ट है, वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया जाएगा, उससे भी आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। इसके बाद हम MENSURATION पे डिस्कस करेंगे, यानी कि नेक्स्ट वीडियो जो होगी हमारी वो MENSURATION पे होगी। ठीक है, तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल का आइकन दिखेगा यहाँ पे, वहाँ पे प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप वीडियो को एक्सेस कर सकें ईजिली। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो जो AMU booster है उसमें ये फोर्थ chapter है ट्रिगो एंड इट्स APPLICATIONS। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया था वो था कि the value of tan 48 degree, tan 23 degree, tan 42 degree and tan 67 degree is. ठीक है, वैल्यू हमें बतानी है इस सब की। तो हम क्या करेंगे, जहां पर हमें 90 डिग्री बनेगा, यानी कि 48 और 42 मिला के 90 बनना है, 23 और 60, 67 मिला के हमें 90 डिग्री बनना है, इनको एक साथ रखेंगे। ठीक है, tan 40 डिग्री और tan 42 है तो इसको मैं लिख सकता हूँ tan 90 माइनस 48 डिग्री। ठीक है, tan 23 डिग्री और tan 67 को मैं लिख सकता हूँ tan 90 माइनस 23 डिग्री। ठीक, यहाँ से tan 48 डिग्री और tan 90 माइनस थीटा होता है कॉट थीटा, यानी कि कॉट 48 डिग्री। tan 23 डिग्री और tan 90 माइनस थीटा यानी कि कॉट थीटा, that mean के कॉट 23 डिग्री। tan 48 डिग्री मल्टीप्लाई, यहाँ पर कुछ ना लिखा हो तो इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई। ठीक है, कॉट को हम लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, यानी कि रेसिप्रोकल होता है इसका, cot sorry tan 48 degree multiply tan 23 degree multiply one upon tan 23 degree. इसको यहाँ से कैंसिल आउट कर सकते हैं, हमें क्या मिलेगा यहाँ से 1, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन था alpha plus beta is equal to 90 and alpha is equal to 2 beta, the cos square alpha plus sine square beta is equal to, हमसे ये पूछा गया था। तो alpha plus beta is equal to 90 degree और अल्फा की जगह हमें यहाँ 2 बीटा रखना है।
तो three beta is equal to ninety degree और beta is equal to thirty degree. अगर बीटा थर्टी है तो अल्फा यहाँ से कितना आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री। ठीक है, यहाँ बीटा की वैल्यू रख देंगे, अल्फा यहाँ से हमें फाइंड आउट हो जाएगा। तो अल्फा बीटा अब हमें पता लग चुका है, तो हम निकाल सकते हैं कॉस स्क्वायर अल्फा है तो अल्फा की वैल्यू सिक्सटी है प्लस साइन स्क्वायर बीटा यानी कि थर्टी डिग्री। तो कॉस सिक्सटी की जो वैल्यू होती है वन अपॉइंट टू होती है और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए, प्लस साइन थर्टी की वैल्यू वन अपॉइंट टू होती है, इसका स्क्वायर है, इसका स्क्वायर कर दीजिए। That mean one upon four plus one upon four is equal to, यहाँ से एलसीएम लेंगे टू अपॉन फोर ये हो गया, यानी कि वन अपॉन टू जो होगा वो हमारा आंसर होगा। ऑप्शन जो है वो सी इसका करेक्ट होगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले मैं ये जो पिछला है उसको रिमूव कर देता हूँ, इरेज कर देता हूँ। अगर आपने ये नोट ना किया हो तो वीडियो को पॉज करके और इसको नोट कर लीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, if sine three A is equal to cos A minus twenty six, और ये भी चीज़ हमें पता है कि साइन और कॉस जो हैं वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि उन दोनों के एंगल का सम 90 डिग्री होता है। तो where three is three A is an acute angle then the value of A. ठीक है, तो क्या करेंगे यहाँ पर, साइन का जो एंगल है वो थ्री ए है प्लस ए का क्या है, ए माइनस ट्वेंटी सिक्स, और ये किसके बराबर होता है नाइन्टी डिग्री। ठीक है, तो four A is equal to ये माइनस का है ट्वेंटी सिक्स से जब इधर का आएगा तो प्लस का हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया एक सौ सोलह, वन हंड्रेड सिक्सटीन। तो A is equal to four two ज़ा एट और फोर नाइन ज़ा, तो ए की वैल्यू जो आई वो ट्वेंटी नाइन डिग्री आई। हमसे पूछा क्या गया है, यही पूछा गया था, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो इसमें करेक्ट होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है द वैल्यू ऑफ टेन, फिर से अगेन मतलब रिपीटेड क्वेश्चन है अगर देखें तो देखिए पहला ten forty eight, ten forty eight, ten twenty three, ten forty two, ten sixty seven. ठीक, ये एम यू थर्ट एम यू में दो हज़ार तेरह में भी आया था और दो हज़ार चौदह में रिपीटेड है क्वेश्चन। ठीक है, तो हम यहाँ से टिक कर सकते हैं इसको ए। ठीक, फिफ्थ नंबर देखते हैं, the value of under root one minus sine A divided by one plus sine A. ठीक है, तो हमको क्या करना है, हिंदी में इसको अगर बोलें तो हर का परिमेयकरण, ठीक है, या फिर रेशनलाइज, इंग्लिश में रेशनलाइज करना है इसको। दैट मीन कि under root one minus sine A और वन प्लस साइन ए हमको दे रखा है, तो मल्टीप्लाई करना है आपको इसके अपोजिट नंबर से, यानी कि वन माइनस साइन ए से ऊपर नीचे हमको मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, वन माइनस साइन ए का होल स्क्वायर मिलेगा, और यहाँ पे क्या मिलेगा, ये हमें ए प्लस बी और ए माइनस बी जैसा लग रहा है, तो one minus sine square A.
यहाँ से वन माइनस साइन ए का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा नीचे कॉस स्क्वायर ए, तो अंडर रूट खत्म हो जाएगा, तो मिलेगा हमें one minus sine A divided cos A, या फिर हम लिख सकते हैं one upon cos A minus sine A upon cos A, यहाँ से sec A minus tan A, ठीक है। तो इसमें ऐसा ऑप्शन कौन सा है, sec A minus tan A, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not true, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखें साइन ए प्लस बी और ये फिर साइन ए प्लस बी एक साथ है और sine A plus sine B जो है वो अलग अलग है, ठीक। तो ये ट्रू है, तो कोई भी हम ए की वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है। मान लो हम पैंतालीस पैंतालीस ही ले लेते हैं, या कुछ भी ले सकते हो आप, इसको तीस कर दीजिए और बी बराबर सिक्सटी कर दीजिए। तो साइन ए प्लस बी है यहाँ पर, यानी कि साइन नाइन्टी हो गया इधर तो, या फिर एक बार लिख लो, ठीक है, ऐसे आएगा इक्वेशन, ठीक। ये हो जाएगा साइन नाइन्टी, ये हो जाएगा साइन वन अपॉन टू और ये रूट थ्री अपॉन टू, ये तो हो गया वन और ये one plus root three upon two, तो ये इक्वल है नहीं है इक्वल, ठीक है। तो इसका मतलब ये ट्रू नहीं होगा, ठीक, ये एलिमिनेट हो गया। Tan A is not defined A for A बराबर जीरो, ठीक है। तो जीरो पे टेन ए की वैल्यू जो होती है वो जीरो होती है, तो ये भी यहाँ से हट गया। हमारे पास अब दो ऑप्शन बचे हैं, the value of sine theta increase as theta increase, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि कॉस की जो वैल्यू होती है अगर हम देखें 90 पे अगर देखें तो साइन तो वन होता है और ये जीरो होता है, और जीरो पे ये जीरो होता है और ये वन होता है, यानी कि साइन और कॉस, ठीक है। तो हमें यहाँ से क्लियरली दिख रहा है कि साइन की वैल्यू जो थीटा बढ़ रहा है तो वो इंक्रीज हो रही है, जीरो से नाइन्टी हुआ तो ये वन हो चुका था, और ये जीरो से जब नाइन्टी हुआ तो ये जीरो हो चुका था, यानी कि कॉस की जो वैल्यू है वो डिक्रीज होती है थीटा जैसे जैसे बढ़ता है इंक्रीज होता है, और साइन की वैल्यू इंक्रीज होती है जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है eight number, if cot A plus B is equal to one upon root three, cot A minus B बराबर root three, where A and B, ठीक है, ए प्लस बी बराबर जो है वो थीटा और सॉरी जीरो और नाइन्टी के बीच में, देन ए बी की वैल्यू हमें बतानी है। तो यहाँ हम क्या कर सकते हैं, cot A plus B, और कॉट की वैल्यू वन अपॉन रूट थ्री कब होती है, जब कॉट सिक्सटी होता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ए प्लस बी बराबर सिक्सटी होगा, इक्वेशन वन। ठीक है, कॉट ए माइनस बी और रूट थ्री कब होती है, जब कॉट थर्टी डिग्री होता है, यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं A minus B is equal to thirty degree. अब इक्वेशन वन और टू को हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, two A is equal to ninety और A is equal to forty five. ठीक है, तो ए की वैल्यू अगर फोर्टी फाइव है तो बी की यहाँ से फिफ्टीन डिग्री आ जाएगी। हमसे पूछा क्या गया है, ए और बी की वैल्यू ही पूछी गई है, तो फोर्टी फाइव और फिफ्टीन यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है स्ट्रेट, अच्छा ये हाइट एंड डिस्टेंस से है। ठीक, तो मैं इसको ये रफ कर देता हूँ और अगर आपने नोट ना किया हो तो फिर से वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिए। A straight highway leads to the foot of a tower. ठीक है, कोई स्ट्रेट हाईवे है, ये हाईवे जा रहा है और ये टॉवर के फुट पे जाके मिल रहा है। ठीक है, टॉवर से हमने इसको मिला दिया। A man standing at the top of the tower observe a car at an angle of depression of thirty degree. यहाँ पे कार थी तो उसका तीस डिग्री का एंगल बन रहा था, which is approaching the foot of the tower with an uniform speed. ठीक है, टेन सेकेंड लेटर, और यहाँ से ये जो क्वेश्चन है कुछ मिस दिया है इस बुक में, है नहीं शायद, या फिर जो पीडीएफ बनाई गई थी वहाँ पे ये था नहीं। तो टेन सेकेंड बाद वो कितना हो गया था, सिक्सटी डिग्री हो गया था। ठीक है, यहाँ पर टेन सेकेंड है। फिर हमको बताना है आ, कितने टाइम में, यानी कि ये यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितने टाइम में ये कवर करेगा। ठीक, इसको मान लो h है और ये जो है इसको x मान लो इतनी डिस्टेंस को, और यहाँ से यहाँ तक ये y हो गई। ठीक है, अगर हम टेन सिक्सटी में देखें तो ट्रायंगल कौन सा बनेगा, ये बनेगा। ठीक है, तो टेन सिक्सटी में क्या होता है, परपेंडिकुलर डिवाइड बाई बेस, यानी कि h अपॉन एक्स आएगा। टेन सिक्सटी यानी कि इसकी वैल्यू होती है root three h upon x, और हमको चाहिए क्या, x ही निकालना है, तो यानी कि h की वैल्यू में यहाँ पर रखेंगे हम, तो हम कह सकते हैं कि h is equal to x root three. ठीक है, अगला क्या है, जब हम टेन थर्टी लेंगे, मतलब थर्टी एंगल लेंगे, तो ये पूरा का पूरा ट्रायंगल आ जाएगा। ठीक है, ये परपेंडिकुलर होगा और ये पूरा का पूरा इसका बेस होगा। तो टेन thirty is equal to h upon x plus y, इसकी वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री और ये h upon x plus y. ठीक, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x, x plus y इधर आ जाएगा और x की वैल्यू हमें नहीं रखनी है, रूट थ्री एच होगा। ठीक है, तो h की वैल्यू यहाँ रख देंगे हम, तो ये हो जाएगा root three multiply root three x, यानी कि थ्री एक्स। ठीक, अब ये x इधर ले आएंगे तो y is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, टू एक्स आ जाएगा, y बराबर टू एक्स आ जाएगा, यानी कि जो y है वो टू एक्स है, जितनी ये दूरी है उसकी डबल है, x की डबल है। तो दस सेकंड में इसने डबल दूरी चल रही है, तो आधी दूरी ये कितने सेकंड में चलेगा, हम क्लियरली कह सकते हैं पाँच सेकंड इसको लगने वाले हैं आगे टॉवर तक पहुंचने के लिए, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो इसका करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है if cot three A is equal to tan A minus tan. फिर से हमें पता है कि कॉट और टेन जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि इनके एंगल का सम जो है वो नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। तो हम लिख सकते हैं three A plus A minus tan is equal to ninety degree. जैसे साइन कॉस होता है कॉम्प्लीमेंट्री, ऐसे ही टेन और कॉट होता है, और ऐसे ही सेक और कॉसिक होता है। ठीक है, यहाँ से four A is equal to hundred आ जाएगा और A is equal to twenty five degree आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फिर से हाइट एंड डिस्टेंस है, the shadow of tower standing on a level ground is found to be thirty metre longer when the sun's altitude is, uh, is thirty degree and then when it is sixty, what is the height of tower. ठीक है, तो फिगर बनाते हैं सबसे पहले। ये हमारा टॉवर है, ये ग्राउंड पे कहीं पे थर्टी डिग्री बना रहा है, फिर बाद में क्या हुआ, ये सिक्सटी डिग्री भी बनाने लगा। ठीक, तो ये अगर ये x है तो ये थर्टी मीटर लॉन्गर है। ठीक है, ये बनेगा इसका फिगर और यहाँ पर ये h होगा। ठीक है, ठीक, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझने की जरूरत है। इसमें लैंग्वेज जो है वो ये कह रही है कि जब वो साठ डिग्री था, ठीक है, तो उसका कुछ बना रहा था साठ, साठ डिग्री का एंगल था, तो x दूरी पे था। जब वो तीस मीटर लॉन्गर और हो गया तो तीस डिग्री का एंगल हुआ था। ठीक, तो अब फिर से वही, जब सिक्सटी एंगल लेंगे तो ये वाला ट्रायंगल की हम बात करते हैं, यानी कि बेस x होगा और ये परपेंडिकुलर h होगा। तो टेन सिक्सटी Is equal to h upon x और यहाँ पर रूट थ्री हमसे हाइट पूछी है तो इस बार हम x की वैल्यू लेंगे, ठीक है, यानी कि x की टर्म में इसको निकालेंगे। तो h upon root three, x बराबर हमारा निकल के आया h अपॉन रूट थ्री, ठीक है। जब टेन थर्टी डिग्री लेंगे तो h upon thirty plus x यानी कि वन अपॉन रूट थ्री और ये h upon thirty plus x, cross multiply करेंगे तो थर्टी और प्लस x की वैल्यू यहाँ रख देंगे h अपॉन थर्टी और यहाँ से ये हो जाएगा h रूट थ्री, ठीक है। रूट थ्री से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दो तो ये हमें मिलेगा thirty root three plus h और यहाँ पर three h, three h, h ये जब इधर जाएगा तो ये प्लस का है, अभी माइनस का हो जाएगा, यानी कि थ्री एच माइनस एच मतलब कि टू एच बचेगा और यहाँ से h is equal to thirty root three upon two यानी कि फिफ्टीन, तो h is equal to हमारा जो आएगा हाइट जो आ जाएगी वो फिफ्टीन रूट थ्री मीटर निकल के आएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। नेक्स्ट है twelve number, if tan A plus B, फिर से इस टाइप का हमने क्वेश्चन किया था, ठीक है, तो मैं इसको रफ कर देता हूँ। तो टेन ए प्लस बी है और टेन की वैल्यू रूट थ्री कब होती है, जब टेन की वैल्यू सिक्सटी होती है, तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि A plus B is equal to sixty होगा। दूसरा टेन ए माइनस बी है और वन अपॉन रूट थ्री कब होती है, जब टेन की वैल्यू थर्टी होती है, तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ ए माइनस बी बराबर root three. Second equation, first equation, A and sorry first and second से हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे, ये कट जाएगा, हमें मिलेगा two A is equal to ninety और A is equal to forty five, तो बी बराबर सॉरी फोर्टी फाइव, ठीक है, B is equal to fifteen हो गया, तो ऑप्शन बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। अगला है टेन थीटा की वैल्यू हमें दे रखी है वन अपॉन रूट सेवन और द वैल्यू ऑफ दिस, ठीक है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो सबसे इजी मेथड मैं हमेशा बताता हूँ कि आप इस तरह के क्वेश्चन जब भी हों तो उसमें क्या करें, ट्रायंगल बनाएं, राइट एंगल ट्रायंगल, और टेन क्या होता है, यहाँ पर वन होगा, यहाँ रूट सेवन होगा, तो हमको बस क्या निकालना है, ये हाइपोटेनियस निकालना है पाइथागोरस से, ठीक है। पाइथागोरस अप्लाई करेंगे, यानी कि एच का स्क्वायर वन का स्क्वायर प्लस रूट सेवन का स्क्वायर, ठीक है, one plus seven is equal to eight, या फिर एच बराबर टू रूट टू।
हाइपोटेनियस हमारी आ चुकी है, अब हमको बस वैल्यू को पुट कर देना है, ठीक है। वैल्यू को जब पुट करेंगे यानी कि कॉसेक स्क्वायर थीटा है, तो कॉसेक थीटा क्या होता है, हाइपोटेनियस डिवाइड बाई परपेंडिकुलर, ठीक है। तो टू रूट टू और स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे, अपॉन में वन है दैट मीन उसका कोई मतलब नहीं, माइनस सेक स्क्वायर, ठीक है। तो हाइपोटेनियस डिवाइड बाई बेस इसका स्क्वायर, ठीक है। सेम यहीं पर यही नीचे रिपीट होगा और यहाँ प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया चार और दूनी आठ और माइनस आठ अपॉन सात, आठ प्लस आठ बटा सात, यहाँ पर आठ एट सेवन या फिफ्टी सिक्स और फिफ्टी सिक्स में से जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे एट तो हो जाएगा हमारे पास फोर्टी एट। यहाँ पर ऐड करना है एट तो फिफ्टी सिक्स में एट ऐड करेंगे तो हो जाएगा ये सिक्सटी फोर, तो सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, यानी कि थ्री अपॉन फोर जो होगा हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जो में होगा इसमें वो करेक्ट होगा। अगला जो क्वेश्चन है यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन वो फिर हाइट एंड डिस्टेंस से है, तो मैं भी इसको रफ कर देता हूँ। क्या बोल रहा है question, the angle of elevation of the top of tower from two point at a distance four metre and nine metre, ठीक है। तो ये एक टावर है, ठीक है, और वो क्या बनना है, in the same straight line with a complementary बनना है, ठीक है। अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री यही तो हुआ। और यहाँ से फोर है, यहाँ टोटल नाइन है ना, ठीक है, फोर और फाइव, और ये एच हो गया, ठीक। तो हमें ये हाइट ही निकालनी है, ठीक है। तो अगर मैं थीटा की बात करूँ यानी कि थीटा एंगल की, तो ये इसका ये वाला होगा, ये बेस होगा और ये हाइट तो सेम ही रहनी है। तो टेन थीटा लगा देते हैं यहाँ पर, tan theta is equal to h upon four आ गया, क्लियर। फिर पूरे, पूरे ट्रायंगल की बात करेंगे यानी कि tan 90 minus theta is equal to h upon nine, ठीक है। और टेन नाइन्टी माइनस थीटा होता है cot theta, h upon nine, और कॉट जो है वो टेन का रेसिप्रोकल होता है, यानी कि मैं इसको लिख सकता हूँ tan theta is equal to nine upon h. यहाँ भी टेन थीटा की वैल्यू, यहाँ भी टेन थीटा की वैल्यू हुई, तो इसको मैं लिख सकता हूँ इस तरीके से h upon four is equal to nine upon h. Cross multiply करेंगे, एच का square nine into four that mean thirty six और h is equal to six, ठीक है। थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो सिक्स आएगा, यानी कि एच की जो वैल्यू होगी वो सिक्स आएगी, यानी कि सिक्स मीटर, ठीक है, क्योंकि ये मीटर में दे रखा है तो सारा ये मीटर में आएगा, ठीक, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि if cos theta minus sine theta is equal to root two है, रूट टू साइन थीटा है, ठीक है, then the value of cos theta plus sine theta हमें बतानी है। तो बोथ साइड हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे इसका, ठीक है। तो यहाँ से अगर स्क्वायर हम ओपन करेंगे तो ये होगा हमारे पास cos square theta plus sine square theta minus two cos theta और साइन थीटा, और इधर मिलेगा टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, इतना हमें मिल गया ये। अब क्या करना है, ये वाला जो पार्ट है इसको इस साइड ले जाओ, तो ये माइनस का प्लस हो जाएगा और ये इधर को लेके आओ, ठीक, तो मिलेगा हमें कॉस स्क्वायर थीटा, और ये जब इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है, माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ पर पहले से ही प्लस का एक साइन स्क्वायर थीटा है तो इसका मतलब एक साइन स्क्वायर थीटा बचेगा, वो भी माइनस का, और ये जो माइनस का ये इधर जाके प्लस हो जाएगा, टू कॉस थीटा और साइन थीटा, क्लियर। अब ये मुझे कुछ ऐसा लग रहा है जैसे A square minus B square जैसा, तो मैं इसको वैसे ही खोल दूंगा, cos theta minus sine theta और cos cos theta plus sine theta, two cos theta sine theta, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, कॉस माइनस साइन थीटा की जो वैल्यू है वो हमारे पास है रूट टू साइन थीटा, तो वो यहाँ पुट कर दूंगा रूट टू साइन थीटा और ये cos theta plus sine theta, ठीक। साइन थीटा से ये साइन थीटा कैंसिल आउट, ठीक। यहाँ से इसको अगर ब्रेक करूंगा तो ये क्या होता है, root two multiply root two, तो एक रूट टू से एक रूट टू कैंसिल आउट हो गया, तो अभी मेरे पास क्या बचा, cos theta plus sine theta, और क्या है ये रूट टू कॉस थीटा, ठीक है। और वैल्यू हमें किसकी निकालनी है, इसी की वैल्यू निकालनी थी, यानी कि रूट टू कॉस थीटा इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसमें करेक्ट होगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, cos A cos cos one cos two cos three और डॉट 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 ये लगाया और ये पहुंचा है वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन तक। तो एक बात बताइए, यहाँ पर बीच में कहीं पे कॉस नाइन्टी भी आया होगा, ठीक है, और जैसे ही कॉस नाइन्टी आया होगा तो इसका मतलब कॉस नाइन्टी की वैल्यू होती है ज़ीरो, तो ये जो है चाहे इधर कुछ भी हो मल्टीप्लाई हो रही है सबकी, और इधर चाहे कुछ भी हो तो वो सब हो जाएगा zero. That mean option number B जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक। अगला जो है सेवनटीन नंबर, उसमें पूछ रहा है कि which of the following is not correct, ठीक है, हमको बताना है कि कौन सा करेक्ट इसमें नहीं है, ठीक है।
तो साइन वन और साइन वन और साइन वन की वैल्यू क्या बड़ी होती है दूसरे से, दोनों बराबर ही होंगे, यानी कि यहाँ बराबर आना चाहिए था, ये करेक्ट नहीं होगा, फिर भी आगे चेक कर लेते हैं। अब कॉस टू की वैल्यू जो है वो छोटी होगी कॉस ए से, ठीक, तो बिल्कुल होगी, क्योंकि हमें पता है कॉस की वैल्यू जैसे जैसे थीटा बढ़ता है डिक्रीज होती है, यानी कि कॉस ए की वैल्यू बड़ी होगी, ये सही है, ट्रू होगा। साइन टू की वैल्यू बड़ी होगी साइन वन से, बिल्कुल होगी, क्योंकि जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है वैसे वैसे साइन की वैल्यू इंक्रीज होती है, यानी कि ये भी सही है। टेन ए की वैल्यू जो है वो छोटी होगी टेन टू से, बिल्कुल होगी, क्योंकि टेन हमने जीरो पे देखा जीरो है, और टेन थर्टी की बात करें तो वन अपॉइंट रूट थ्री है, फिर टेन सिक्सटी की बात करें तो रूट थ्री है, यानी कि वैल्यू हमारी बढ़ रही है, तो ये भी सही है। तो केवल ऑप्शन नंबर जो पहला वाला है ए वाला, वो इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि evaluate one upon two cosec minus sixty sixty six hundred seventy five plus root two sec seven hundred sixty five degree और minus cot one thousand two hundred fifteen, ठीक है, इसको इवेल्युएट हमको करना है। तो एक चीज़ हमें यहाँ पर देखनी है, एक तो ये ये जो एंगल है, ठीक है, यहाँ जो एंगल बनना है ना, ये माइनस में दे रखा है, आपने देखा होगा, नोट किया होगा, ये प्लस में है, ये भी प्लस में है। तो जब ये माइनस में हो तो डेट मीन के माइनस की ही वैल्यू आएगी, एक्सेप्ट कॉस और सेक को छोड़ के। कॉस जो है वो प्लस ही देता है हमेशा, ठीक है। अगर कॉस की यहाँ पर या सेक की यहाँ पर माइनस दे रखा होता है तो वैल्यू प्लस ही आती, लेकिन अगर यहाँ दे रखा है साइन के साथ, टेन के साथ, कॉट के साथ, तो ये माइनस ही आएगी। तो ये तो हमें क्लियर रखना है कि अपने दिमाग में ये माइनस आएगा। दूसरा, अब 675 डिग्री है, यानी कि जीरो जीरो ये 90 डिग्री होता है, ये 180 डिग्री होता है, ये 270 और यहाँ आके 360 हो गया, ठीक ठीक। तो इतना क्लियर हो गया। अब हमें 675 तक जाना है, 360 का एक राउंड होता है, यानी कि यहाँ तक तो प्लस आनी ही आनी है। फिर दोबारा ये राउंड लगाएगा तो 720 हो जाएगा यहाँ पे, ठीक। और 720 से ये 675 है, ठीक है, 720 से हम 675 माइनस करेंगे, 10 में से 5 गए 5, 11 में 7 गए 4, 45 डिग्री, यानी कि इस इस वाले इसमें ये आनी है वैल्यू। तो फिर से पहले ही ऑलरेडी ये माइनस की है और यहाँ पर आएगी, क्योंकि यहाँ सारे के सारे जो हैं वो पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पर केवल साइन और कॉसिक होते हैं, ठीक है, यहाँ टेन और कॉट होते हैं पॉजिटिव, यहाँ पर कॉस और सेक होते हैं पॉजिटिव। अब जब ये दूसरे के घर में आएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, और पहले से ये माइनस था तो माइनस माइनस मिलके क्या हो गया, प्लस हो गया, यानी कि वन अपॉइंट टू और कॉसिक पैंतालीस की हमें अब वैल्यू निकालनी है, ठीक, ये हो गया। दूसरा 765 है, 720 है, यानी कि 765 और 720, यहाँ से अगर हम देखें तो पाँच और छः दो, यानी कि 45 की वैल्यू निकालनी है, और ये 45 यहाँ पे आएगा क्योंकि 720 यहाँ तक हो रहा है, फिर आगे जाएगा 45 तो इस वाले इसमें आएगा। इसमें तो सभी पॉजिटिव होते हैं, यानी कि रूट टू और सेक 45 डिग्री की वैल्यू निकालनी है। अब आती है बात 1215 की, यानी कि वन थाउजेंड ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टीन की, ठीक है। तो एक राउंड और लगा लेते हैं, यानी कि 1080 होगा, ठीक है, तीन राउंड अगर इसने लगा लिए। अब ये 1215 है, 1215 और 1080 तीन राउंड पे होगा, तो पाँच ग्यारह में से आठ गए तीन, एक, एक सौ पैंतीस डिग्री, ठीक है, यानी कि 135 डिग्री की वैल्यू निकालनी है कॉट की, और 135 कहाँ पे आएगा, इस वाले फील्ड में आएगा, यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, लेकिन माइनस पहले से भी है हमारे पास, तो माइनस माइनस ये हो गया प्लस, ठीक है, और कॉट 135 निकालना है, यानी कि कॉट 90 प्लस 45 होता है 1045, तो 1045 की वैल्यू निकालनी है, ठीक, इतना क्लियर हो गया। अगर अभी ये समझ में ना आया हो तो एक बार वीडियो को पीछे करके दोबारा से समझ लीजिए, ठीक है। जो एक राउंड होता है वो 360 का हो गया, वहाँ से हमने इसको कैलकुलेट कर लिया, दो राउंड लगाए तो 720 हो गए, यहाँ से इन दो की वैल्यू निकाल ली, फिर ये ज़्यादा है यानी कि 1215 वैल्यू है, तो तीन राउंड लगाएंगे 360 के, ठीक, तब यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ, अ, 135 आ रहा है, यानी कि टेन नाइन्टी प्लस फोर्टी फाइव वो इसमें आएगा, ठीक है, और माइनस की वैल्यू आएगी, माइनस पहले से तो इसलिए प्लस का हो गया, ठीक। अब वैल्यू पुट कर देना है, कॉस पैंतालीस की होती है root two plus root two और सेक पैंतालीस की भी रूट टू होती है और टेन पैंतालीस की वन होती है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये वन अपॉइंट रूट टू बचेगा क्योंकि रूट टू रूट टू से कैंसिल हो जाएगा, प्लस टू प्लस वन, ठीक। अच्छा, ये क्वेश्चन में एक मिसप्रिंट भी है, यहाँ पर रूट टू होगा, ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, ये कैंसिल आउट हो गया, वन मिलेगा, ठीक है। तो वन प्लस वन टू और टू प्लस टू फोर, आप ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर मिसप्रिंट है, एक और मेरे पास दूसरी पीडीएफ थी amu बूस्टर की, वहाँ पर उसमें, अ, रूट टू दे रखा था, ठीक है। तो अगर मैं आपको दिखाई देता हूँ, ठीक है, हो सकता है कि आपके माइंड में डाउट रहे हो कि क्वेश्चन नहीं हुआ तो यहाँ पर रूट टू बना दिया, तो अभी आप देख रहे होंगे ये 18 नंबर क्वेश्चन हम कर रहे थे, ठीक है। और ये देखिए ये वाले पार्ट में यहाँ पे, यहाँ पे ये वन अपॉन रूट टू दे रखा है, ठीक है। और अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ वन अपॉन टू दे रखा था, ठीक। तो डेट मीन के यहाँ पर मिस प्रिंट है, ठीक है, वन अपॉन रूट टू ही आएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे। अब 19 नंबर बोला कि if theta and phi be acute angle and sine theta is equal to one upon two and cos phi is equal to one upon three, ठीक, देन ये पूछा गया है, ठीक। तो थीटा यहाँ से हम देख सकते हैं साइन थीटा वन अपॉन टू कब होता है, यानी कि जब साइन की वैल्यू थर्टी होती है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि थीटा की वैल्यू जो आई वो थर्टी डिग्री आई, ठीक। तो थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ चुकी है, ठीक, यानी कि हम कह सकते हैं इसको पाई बाई एक सौ अस्सी गुणा थर्टी, पाई बाई सिक्स, ठीक। या तो थीटा की वैल्यू पाई बाई सिक्स होगी, या फिर अगर हम यहाँ से फिर से देखें तो पाई बाई सिक्स तो यहाँ पे आ जाएगा, या फिर एक वैल्यू यहाँ पे भी आएगी वन अपॉइंट टू, और वो कब आएगी, जब फाइव पाई बाई सिक्स होगा, ठीक है। यानी कि मैक्सिमम वैल्यू ये होगी और मिनिमम वैल्यू ये होगी। तो यहाँ से एक चीज़ और कह सकते हैं हम कि फाइव पाई सिक्स और पाई बाई सिक्स जो है वो थीटा हो सकता है, ठीक है। यानी कि मिनिमम ये होगी और मैक्सिमम वैल्यू ये होगी थीटा की। दूसरा अगर हम इसकी बात करें फाई की, ठीक, तो ये वन अपॉन थ्री दे रखा है, तो ये बड़ा तो होगा जीरो से, बट छोटा होगा किससे, वन अपॉन टू से, ठीक। वन अपॉन थ्री छोटा होता है। और एंगल में अगर देखें जीरो वैल्यू कब आती है हमारी, जब 90 डिग्री होता है, यानी कि कॉस पाई बाई टू होता है, ठीक है। यहाँ पर भी हम कॉस थ्री किसकी है, कॉस फाइव की है ना, और कॉस वन अपॉन टू कब होता है, जब सिक्सटी डिग्री होता है, यानी कि कॉस पाई बाई थ्री, ठीक है। यहाँ पे इतना हो गया। अब हम इसको ये बोल सकते हैं पाई बाई थ्री, ठीक है, बड़ा होगा फाइव से और इससे छोटा होगा पाई बाई टू से, ठीक। अब दोनों तरफ हम क्या करेंगे, थीटा ऐड कर देते हैं, तो ये pi by three plus theta phi plus theta pi by two plus theta, ठीक, इसमें क्या करते हैं हम, जो थीटा की मिनिमम वैल्यू दे रखी है वो ऐड कर देंगे। ठीक है, तो pi by three plus pi by six, और इसको ऐसे रहने दो, फाइव प्लस थीटा, क्योंकि यहाँ पर बीच में फाइव प्लस थीटा है सब में, pi by two plus pi by six. यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेने के बाद हमें क्या मिलेगा, टू और ये three pi, three pi upon six, five plus theta five, और यहाँ पे क्या मिलेगा, थ्री और फोर, फोर पाई अपॉन सिक्स। तो यहाँ टू से काटेंगे और यहाँ थ्री से काटेंगे, तो मिलेगा हमें क्या, pi by two theta plus five और टू पाई अपॉन थ्री। तो ऐसा कोई आंसर है क्या? सी वाला ऑप्शन जो है वो इसमें करेक्ट होगा। ठीक है, I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर ना हो तो एक बार फिर से पीछे करके वीडियो देख लीजिएगा। अगर फिर भी क्लियर ना हो तो प्लीज़ जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पर मेंशन कर दीजिए, या फिर नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है ग्रुप का, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए telegram पे, और वहाँ पे अपना डाउट आप पूछ सकते हैं। ठीक है, अगला जो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है वो है हाइट एंड डिस्टेंस से, तो मैं इसको कर देता हूँ अभी रफ। ठीक, तो क्वेश्चन हमारा कह रहा है twenty number, the angle of elevation of tower from two place in the line with the foot of tower. ठीक है, तो टावर बना लिया हमने और ये इसका फुट हो गया। तो दो प्लेस हैं तो दो प्लेस बना लेते हैं, एंगल बनना है दो प्लेस से। ठीक, if the place places be hundred metres apart. ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखना बड़ा एंगल जो है वो पास बनता है और जो छोटा एंगल होता है वो दूर बनता है, और ये इनके बीच की डिस्टेंस जो है यानी कि यहाँ तक वो हंड्रेड डिग्री है। तो इसको हम एक्स मान लेते हैं कुछ भी, और ये हाइट हो गई इसकी। ठीक है, क्लियर। अब हमें यहाँ पर हाइट ही फाइंड करनी है, यानी कि एच की वैल्यू यहाँ पर निकालनी है। तो फिर से अगेन 60 डिग्री लेंगे तो छोटा वाला ट्राइंगल लेंगे, यानी कि tan sixty degree h upon x, और यहाँ से root three h upon x. ठीक है, हाइट निकालनी है तो यहाँ से हम x बराबर h अपॉन रूट थ्री लिख सकते हैं। अगेन अब जब बड़ा ट्राइंगल लेंगे तो tan thirty h upon hundred plus x, या फिर one upon root three, tan की टेन थर्टी की value one upon root three. Cross multiply करेंगे तो हमें मिलेगा एच रूट थ्री और हंड्रेड प्लस एक्स, एक्स की जगह हम यहाँ पर रख देंगे एच अपॉन रूट थ्री। ठीक है, रूट थ्री से दोनों तरफ दोनों साइड हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा three h hundred root three plus h. इस एच को जब इस साइड ले जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा क्योंकि अभी प्लस का है, तो जब इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, three h minus h is equal to होता है टू एच।
और ये हो गया हंड्रेड रूट थ्री। तो एच बराबर ये इसके डिवाइड में आएगा तो फिफ्टी रूट थ्री, यानी कि जो हाइट होगी टावर की वो fifty root three, option number third जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है twenty one, if A lies in the second quadrant, ठीक है, यानी कि यहाँ पे इस क्वाड्रेंट में बात कर रहा है, तो यहाँ पर केवल साइन और कॉसिक होते हैं, ठीक है, प्लस के, बाकी सब माइनस के होते हैं, ठीक है। तो टेन अगर हम देखें, ये क्या लिखा है, three tan A plus four is equal to zero और three tan A is equal to minus four और tan A is equal to minus four upon three, ठीक है, यानी कि इस क्वाड्रेंट की बात कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में है क्योंकि माइनस में वैल्यू है तो फोर अपॉन थ्री इस क्वाड्रेंट में है। अब वैल्यू हमें निकालनी है किसकी, टू कॉट ए और minus five cos A plus sine A, ठीक। तो अगर मैं फिर से यहाँ मैंने आपको बताया था कि आप इस तरीके से एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगे, टेन यानी कि ये फोर है, ये थ्री है, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर क्या होता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन और ये होगा ट्वेंटी फाइव और एच बराबर फाइव, ठीक है। इस तरीके से हम निकाल लेंगे, या फिर आप इसको अगर ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे इन क्वेश्चनों की तो आपको ट्रिपलेट याद हो जाएंगे। थ्री फोर फाइव ट्रिपलेट होता है, सिक्स एट टेन ट्रिपलेट होता है, ठीक। तो यहाँ से हमें हाइपोटेनियस पता लग चुकी है। अब हम वैल्यू को पुट कर देंगे, ठीक। तो टू और कॉट ए की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से इसका रेसिप्रोकल होता है टेन ए का, तो यानी कि थ्री अपॉन फोर, ठीक है, माइनस अब यहाँ पर देखिए कॉस की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। तो कॉस क्या होता है, बेस डिवाइडेड बाई हाइपोटेनियस, यानी कि थ्री अपॉन फाइव होना चाहिए, मल्टीप्लाई थ्री अपॉन फाइव, ठीक है, ये होगा। बट सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर रहा है तो यहाँ पर कॉस थीटा ही, वो सॉरी साइन थीटा और कॉसेक थीटा ही प्लस के होंगे, तो ये माइनस का हो जाएगा, यानी कि ये वैल्यू क्या है, माइनस किया जाएगी, ठीक है। Plus sine A, sine A दे रखा है यानी कि फोर अपॉन फाइव, ठीक। तो यहाँ से फाइव से फाइव कैंसिल आउट और टू टू ज़ा फोर, तो माइनस थ्री अपॉन टू और ये माइनस माइनस से प्लस थ्री और प्लस का फोर अपॉन फाइव हो गया, ठीक है। एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हो जाएगा टेन, तो यहाँ पर माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा, यहाँ पर प्लस का थर्टी हो जाएगा और यहाँ पर एट हो जाएगा। तो यहाँ से हमें मिलेगा प्लस का पंद्रह और आठ तेईस, ट्वेंटी थ्री अपॉन टेन जो होगा वो हमें मिलेगा सॉल्व करने के बाद, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट बढ़ेंगे। इसको मैं रफ कर देता हूँ, अगर नोट ना किया हो तो वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर जो 22 है उसमें है 90 डिग्री जो है वो थीटा से बड़ा है, बट 80 डिग्री 180 डिग्री से थीटा जो है वो छोटा है, और इक्वेशन दे रखी है cos two theta is equal to sine four theta. ठीक है, तब हमें वैल्यू निकालनी है the value of tan theta. ठीक, तो इसको हम cos two theta is equal to और कॉस साइन फोर थीटा दे रखा है, तो इसका मतलब ये माइनस कॉस दो सौ सत्तर माइनस फोर थीटा लिखा होगा। ठीक है, ये लिखा होगा तभी तो हमारे पास प्लस का साइन फोर थीटा लिखा हुआ है। ठीक, कॉस यहाँ से cos two seventy minus four theta sine four minus का साइन फोर थीटा आएगा, माइनस पहले से तो साइन फोर थीटा प्लस का हो जाएगा, यानी कि थर्ड कोऑर्डिनेट की बात हो रही है। दो सौ सत्तर वाला कब होता है, ये एक सौ अस्सी है ना, और ये दो सौ सत्तर, यानी कि इसकी बात चल रही है। ठीक, ठीक है, तो अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, two theta is equal to, ठीक है, two theta is equal to minus two seventy और ये हो जाएगा प्लस का फोर थीटा। इसको इस साइड ले जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा और इसको इस साइड लाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, यानी कि फोर थीटा में से टू थीटा कैंसिल आउट होंगे तो two theta is equal to two seventy और theta is equal to one hundred thirty five. ठीक है, तो थीटा की वैल्यू वन हंड्रेड थर्टी फाइव आ गई, तो हमें टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है, यानी कि टेन एक सौ पैंतीस की वैल्यू निकालनी है। तो टेन एक सौ पैंतीस को लिख सकता हूँ नब्बे प्लस फोर्टी फाइव, यानी कि माइनस का कॉट फोर्टी फाइव और कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन होती है, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। या फिर हम दूसरी तरीके से इसको चेक कर सकते हैं ऑप्शन बाई ऑप्शन से जाके। ठीक है, तो ऐसा ऑप्शन लीजिए जो आप इजीली कैलकुलेशन कर सकें। ठीक है, तो इसमें यहाँ पर डिवाइड में रूट थ्री है तो इसको नहीं लेंगे, यहाँ भी रूट थ्री है इसको नहीं लेंगे, और ये वैसे भी प्लस प्लस में है। ठीक है, तो ये वैल्यू तो हो नहीं सकती। तो अगर हम वन या जीरो में से एक को लें, माइनस वन पे जैसे हमने पता लग गया आंसर, चेक कर सकते हैं इसको। तो क्या करेंगे, माइनस वन का मतलब क्या होता है, टेन की वैल्यू अगर माइनस वन दे रखी है इसका मतलब है टेन एक सौ पैंतीस की वैल्यू है। ठीक है, क्योंकि ये सेकंड कोऑर्डिनेट की इसमें बात चल रही है, यहाँ पे है कहीं वो। <clears throat> ठीक, क्योंकि थीटा जो है वो नब्बे से बड़ा है। ठीक, तो इसकी बात चल रही है, इसमें वैल्यू नाइन्टी प्लस वन कब होती है, जब फोर्टी फाइव होता है, तो नाइन्टी प्लस फोर्टी फाइव करेंगे तो एक सौ पैंतीस, यानी कि टेन एक सौ पैंतीस, इसका मतलब है कि थीटा की वैल्यू एक सौ पैंतीस है। अब अगर हम थीटा की वैल्यू यहाँ पर इस इक्वेशन जो दे रखी है इसमें हम रखें तो कॉस टू हंड्रेड सेवेंटी आएगा और साइन फाइव हंड्रेड फोर्टी आएगा। ठीक, इसको क्या लिख सकते हैं हम, कॉस एक सौ अस्सी प्लस नब्बे, और इसको क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा साइन एक सौ अस्सी, क्योंकि तीन सात सौ बीस में से हम इसको घटाएंगे पाँच सौ चालीस को, तीन सौ साठ का होता है ना ये, तो दो बार राउंड लगाएगा तो सात सौ बीस, सात सौ बीस में से ही घटाएंगे जीरो, बारह में चार गए आठ और एक सौ अस्सी, ठीक है। तो साइन एक सौ अस्सी ये कितना हो गया, ये हो गया कॉस एक सौ अस्सी प्लस थीटा, यानी कि कॉस थीटा, और ये कॉस नब्बे है, कॉस नब्बे की वैल्यू होती है जीरो, ठीक है। यहाँ पर साइन नाइन्टी प्लस, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं नाइन्टी प्लस नाइन्टी, ठीक है, या फिर साइन वन एटी डिग्री की भी जीरो वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो जीरो बराबर जीरो, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ट्वेंटी थ्री नंबर, वो है कि कॉस थीटा की वैल्यू दे रखी है रूट थ्री अपॉन फोर, और जो दे रखा है कि दो सौ सत्तर से जो है वो छोटा है, सॉरी दो सौ सत्तर से बड़ा है थीटा और तीन सौ साठ से छोटा है, ठीक। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे यहाँ पर, ठीक है। कॉस की वैल्यू दे रखी है, यानी कि ये फोर होगा और ये रूट थ्री होगा, ठीक। तो इसका मतलब क्या है, मुझे यहाँ पर परपेंडिकुलर फाइंड आउट करना है। परपेंडिकुलर का स्क्वायर होता है एच का स्क्वायर माइनस, ये वैल्यू गलत पुट कर दें, यहाँ तीन होगा रूट तीन और ये चार होगा, ठीक है। बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, ठीक, और ये होगा बेस का स्क्वायर। तो फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन माइनस रूट थ्री का स्क्वायर यानी कि तीन, यानी कि यहाँ से रूट थ्री और p is equal to आ जाएगा हमारा रूट थ्री, यानी कि परपेंडिकुलर जो निकलेगा वो रूट तेरह आ जाएगा, थर्टीन, ठीक। अब पूछा क्या गया है, कॉट थीटा की वैल्यू पूछी गई है। तो कॉट थीटा क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी कि root three upon root thirteen, ठीक। लेकिन ये जो वैल्यू दे रखी है दो सौ सत्तर से दो सौ सत्तर से और तीन सौ साठ के बीच की दे रखी है, तो इसका मतलब इस क्वाड्रेंट की बात कर रहा है ये, और यहाँ पर जो कॉट है वो माइनस का होता है, तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा और अंडर रूट थ्री अपॉन थर्टीन हो जाएगा, ठीक। डी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है कि tan theta plus sine theta is equal to m, tan theta minus sine theta is equal to n, then value हमें जो बतानी है वो m square minus n square की बतानी है, ठीक।
तो क्या करेंगे, चलिए फिर इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं और ये थोड़ा सा रफ कर लेते हैं। ठीक है, अगर आपने ना लिखा हो तो इसको पीछे करके वीडियो पोस्ट करके इसको लिख लेना। दो इक्वेशन दे रखी है, tan theta plus sine theta is equal to m और tan theta minus sine theta is equal to n. इसको मैं जब ऐड करूंगा तो यहाँ से मिलेगा टू टेन थीटा और एम प्लस एन मिल जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। और एक बार जब मैं माइनस करूंगा, यानी कि ये माइनस ये प्लस ये माइनस, तो मिलेगा मुझे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो टू साइन थीटा और एम माइनस एन ये मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद हमें करना क्या है, अब इन दोनों के इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ तो मिलेगा हमें फोर साइन थीटा और टेन थीटा, और ये क्या होगा m प्लस एन और m माइनस एन, यानी कि ए प्लस बी और a minus b, that mean m square minus n square, ये मिल जाएगा। ठीक, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? ठीक है, तो m square minus n square is equal to four. ठीक, ठीक है, यहाँ पे फोर और अंडर रूट, अब मैं इसको साइन थीटा और टेन थीटा को लिख सकता हूँ, ये साइन स्क्वायर थीटा और टेन स्क्वायर थीटा लिख सकता हूँ। ठीक है, मैंने स्क्वायर कर दिया, अंडर रूट हटाएंगे तो साइन थीटा और टेन थीटा आ जाएगा। ठीक है, अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें ऐसा करना पड़ा है। तो फोर अंडर रूट, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस इस टेन स्क्वायर थीटा को हम चेंज कर देंगे साइन स्क्वायर थीटा और divide tan square theta, sorry cos square theta. ठीक, अब यहां से देखिए four under root sine square theta plus कहां से आ गया ये मल्टीप्लाई है। ठीक, और यहां इसको लिख सकता हूं मैं one minus cos square theta और नीचे कॉस स्क्वायर थीटा है। Four under root sine square theta और ये इसको सेपरेट कर लूं तो one upon cos square theta और ये क्या हो गया वन हो गया, cos square theta divide by cos square theta. अब अंडर रूट ये क्या हो गया sine square theta divide by cos, इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे under sine square theta upon cos square theta, यानी कि tan square theta minus minus sine square theta.
ठीक, ये हो गया। अब ये A square minus B square जैसा लग रहा है मुझे, तो मैं इसको चेंज कर दूंगा, यानी कि tan theta minus sine theta और tan theta plus sine theta इसमें लिख लूंगा, यानी कि A square minus B square का फार्मूला मैंने इसको ओपन कर दिया। अब tan theta minus sine theta क्या दे रखा है, एन है और ये एम है, ठीक है, तो इसको लिख सकता हूँ फोर अंडर रूट जैसा मेरा आंसर दे रखा है एम एन, ठीक, यानी कि ए वाला ऑप्शन जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा, ठीक, क्लियर। चलिए फिर 25 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे जो हाइट एंड डिस्टेंस है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि the length of shadow of a tower is 40 metre, ठीक है, कोई टावर है उसकी शेडो की जो लेंथ है वो 40 मीटर है, 40 दे रखी है। When the angle of elevation जो है वो 60 है, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना इस पर, आर्ट थोड़ी कमजोर है मेरी, और ये एच हो गया। When the angle of elevation of some, ठीक है, find the angle of elevation when the shadow be length of 120, यानी कि थोड़ा सा कुछ और बड़ा होगा, ये 120 हो गया अब ये, तो इसका मतलब यहाँ तक 80 हो गई ये, और ये एंगल इसने पूछा है, थीटा मान लो इसको क्योंकि एंगल ही पूछा है। तो अब सबसे पहले हम छोटा वाला एंगल लेंगे, यानी कि इसकी बात करेंगे जहां पर 60 बनना है, ठीक, तो tan 60 degree h upon 40, तो यहाँ से रूट थ्री एच अपॉन 40 और एच बराबर जो आया 40 रूट थ्री आया, ठीक, एच बराबर 40 रूट थ्री आ गया। अब बड़ा वाला एंगल ले लेते हैं, यानी कि tan theta is equal to h upon 120, ठीक, एच अपॉन 120, यहाँ से एच की वैल्यू रख लेंगे 40 रूट थ्री अपॉन 120, ये हो गया 3, यानी कि रूट थ्री, और 3 को मैं लिख सकता हूँ root three multiply root three, एक रूट थ्री से एक रूट थ्री कम, यानी कि एक बटा रूट थ्री। और टेन थीटा की वैल्यू एक बटा रूट थ्री कब आती है, जब टेन की वैल्यू 30 होती है। तो यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ, कह सकता हूँ कि थीटा की वैल्यू जो है वो 30 डिग्री है, यानी कि ऑप्शन एक जो होगा ए वाला वो इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द वैल्यू ऑफ, और ये नंबर दे रखा है, ठीक है, तो ध्यान रखना जब भी 90 डिग्री बने, यानी कि साइन और कॉस कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है और इनका 90 सम हो रहा है, तो यहाँ से 1 मिलेगा और यहाँ से भी 1 मिलेगा, तो 1 प्लस 1 इज इक्वल टू होता है 2, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। हमेशा ध्यान रखना जिस जिसके कॉम्प्लीमेंट्री बनते हैं अगर वो, अगर वो डिवाइड में है तो वो 1 मिलेगा, ठीक, कैसे मिलेगा अगर आप वो भी देखना चाहते हैं दिखा देता हूँ, ठीक है, कॉस 68, यहाँ पर इसको मैं लिख सकता हूँ sine 90 minus 68 plus sine ट्वेंटी डिग्री और यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कॉस नाइन्टी माइनस ट्वेंटी डिग्री, ठीक है, सत्तर को नब्बे माइनस बीस लिख सकता हूँ ना। ऊपर हो गया कॉस सिक्सटी एट, साइन नब्बे माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, यानी कि cos sixty eight plus sine twenty degree, और ये होता है कॉस नाइन्टी माइनस थीटा मतलब sine theta, that mean sine twenty. ये कैंसिल आउट हो गया, वन मिल गया, यहाँ से भी वन मिल गया, one plus one is equal to two, ठीक है। तो आपको हर बार ये क्वेश्चन नहीं करना है, बस आपको ये याद रखना है, ये अगर मिलके नाइन्टी डिग्री हो रहा है, ठीक है, तो ये वन देगा, one plus one is equal to two, आपको टिक करके निकल जाना है आगे, ठीक। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है कि हाइट एंड डिस्टेंस से है ये, the length of shadow of pole, ठीक है, is double of the length of pole then the angle of elevation पूछा है, ठीक है। यानी कि जो हाइट है पोल की और उसकी हाइट मान लो कि अगर x है या कुछ और भी मान सकते हैं, ठीक है, तो मैं मानता हूं कि x है तो उसकी शेडो की जो लेंथ होगी वो टू एक्स हो जाएगी। जैसे कि ये भी हम फिगर बनाते हैं और इसमें देखते हैं, ये x है तो ये टू एक्स होगी शेडो की लेंथ, ठीक है, और ये हमें थीटा मान लिया, थीटा नहीं निकालना है, ठीक। तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं टेन, टेन थीटा लगा सकते हैं, ये तो बोला the pole is double of the length of the pole, ठीक है, x अपॉन टू एक्स, तो यहाँ से x x कैंसिल आउट हो जाएगा, वन अपॉन टू मिलेगा, यानी कि टेन थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, वन अपॉन टू, ठीक है। अब हमें एंगल दे रखे हैं थर्टी, सिक्सटी, फोर्टी फाइव, ठीक है, तो टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है ये भी पता है, वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है। अगर मैं इसको डेसिमल में निकालूं तो ये लगभग जीरो पॉइंट फाइव एट आएगी, और इसकी ये कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। वन अपॉइंट टू का मतलब क्या है, जीरो पॉइंट फाइव है। तो मैंने देखा यहाँ पर टेन थर्टी की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव एट आई है और ये कितना है, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ठीक, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो एट वैल्यू अभी भी ये कम है, जबकि टेन थर्टी दे रखा है उस, यानी कि इसका मतलब टेन थर्टी से भी वैल्यू हमारी कम होगी, तो पैंतालीस और साठ तो हो नहीं सकता, ये हट गए। अब तीस से भी छोटा है एंगल, यानी कि इट मीन्स ये लगभग ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी थर्टी के ट्वेंटी नाइन के बीच में ये कोई एंगल होगा, तो इसमें से डी लगा सकते हैं हम, नन ऑफ दीस, ठीक है, नन ऑफ दीस इसमें से आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है साइन फोर्टी थ्री और कॉस फोर्टी थ्री, फिर से अगेन, ठीक है, मल्टीप्लाई या डिवाइड में जब भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आए तो ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है, इसको चेंज करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, साइन फोर्टी थ्री डिग्री और इसको लिख सकता हूँ कॉस नाइन्टी माइनस फोर्टी थ्री, ठीक है, फोर्टी सेवन आ जाएगा यहाँ से, प्लस यहाँ साइन में चेंज किया, अब कॉस फोर्टी थ्री डिग्री और यहाँ पर हम लिख सकते हैं साइन Ninety minus forty three degree. तो यहाँ से मुझे मिलेगा nine sine forty three degree और साइन नब्बे माइनस थीटा मतलब कॉस नब्बे माइनस थीटा मतलब साइन थीटा, ठीक है, कॉस फोर्टी थ्री और साइन नब्बे माइनस थीटा मतलब कॉस थीटा। ये हो गया sine square forty three plus cos square forty three. अगर आपको याद हो sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन होता है। तो दैट मीन ऑप्शन बी जो होगा वो इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है the value of cos forty plus theta minus sine fifty plus fifty minus theta plus, और ये इतनी लंबी इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। तो इसकी हमें वैल्यू बतानी है, ठीक है। इसको रफ कर देता हूं मैं। तो ये कॉस फोर्टी प्लस थीटा लिखा है, यानी कि इतना ये वैल्यू जो है थीटा की है, तो मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। ये किसी टाइम ऐसा भी लिखा होगा साइन नब्बे माइनस फोर्टी प्लस थीटा, ठीक है, माइनस साइन पचास माइनस थीटा प्लस ये क्या है कॉस फोर स्क्वायर फोर्टी, ठीक है, कॉस स्क्वायर ये नब्बे माइनस फिफ्टी लिख सकता हूँ इसको, प्लस कॉस स्क्वायर फिफ्टी, और ये क्या लिखा है साइन स्क्वायर, तो इसको भी चेंज कर लेते हैं, साइन स्क्वायर नब्बे माइनस फिफ्टी, ठीक है, ये प्लस साइन स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये ब्रैकेट जब ओपन होगा तो माइनस का फोर्टी हो जाएगा, माइनस का थीटा हो जाएगा, तो नब्बे माइनस चालीस मतलब पचास माइनस थीटा हो जाएगा, माइनस का साइन पचास माइनस थीटा हो जाएगा, प्लस ये क्या हो जाएगा sine square forty plus cos square, ठीक है। तो नीचे लिख लेते हैं इसको, इसको नीचे लिख लेते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा sine square four sine square fifty plus cos square fifty divide by cos square fifty plus sine square fifty. तो ये प्लस का है और ये माइनस का, ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ से sine square theta plus cos square theta यानी कि वन आएगा और ये भी वन आएगा, यानी कि वन अपॉन वन, ये यहाँ से क्या मिलेगा वन, ठीक है। तो ये तो कट गया, जीरो आ गया और ये वन आ गया। टोटल टोटल आंसर क्या होगा वन होगा, यानी कि जीरो प्लस वन मतलब के वन होगा। ये जीरो हो गया ना पूरा पार्ट, और ये प्लस के बाद ये वन हो गया, ठीक।
तो 29 क्वेश्चन थे जो 2005 से लेकर 2014 तक के थे, ये 2005 से लेकर 2014 तक के, ठीक है। अगर पॉसिबल हुआ जो बाकी के बचे हैं 2015 से लेकर 2020 तक के, अगर वो क्वेश्चन मुझे मिल गए तो इसका भी हम पार्ट टू बनाएंगे, ठीक। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप जिसे जिसे भी जानते हैं कि जो अलीगढ़ या जामिया 11th या डिप्लोमा की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं ताकि मेरी मेहनत भी सफल हो, जिस जिस मेहनत से मैंने इस वीडियो को बनाया। और आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दीजिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you very much.